हेलो दोस्तों, तो जितनी भी लड़कियां mukhyamantri kanya utthan yojana inter pass में स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन की थी, वो लोग जब अपना अभी स्टेटस चेक कर रही हैं तो उन लोगों को कुछ इस प्रकार का मैसेज देखने को मिल रहा है। उन लोग का सारा चीज़ वेरीफाई होने के बाद फिर से उनको पेंडिंग में डाल दिया गया है। तो अब उनको आगे क्या करना होगा, ये प्रॉब्लम जो उनको आ रहा है वो सॉल्व कैसे होगा, आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो वीडियो आप लोग को पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपके इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद आप लोग को रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे आके click here to view application status वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के अपना स्टेटस चेक करना है। तो जैसे ही आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पे स्टेटस खुल जाएगा। करेंट स्टेटस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे ये, ये फाइनलाइज कर दिए थे अट्ठारह चार दो हज़ार तेईस को। इनका सारा चीज़ वेरीफाई हो गया था, लेकिन उसके बाद फिर से अभी इनको एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। यहाँ पे लिख रहा है Aadhar seeding based account verification in process. तो अब इसका क्या मतलब है हम लोग समझ लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आपके भी केस में ऐसा लिख रहा है तो आपको घबराने की बात नहीं है। यहाँ पे फिर से आपका जो बैंक अकाउंट है उसको फिर से वेरिफिकेशन के लिए भेज दिया गया है। कुछ टेक्निकल इशू आ गए हैं, इसलिए आपको बैंक अकाउंट जो है वो स्टेटस में इन इन प्रोसेस दिखा रहा है, उसको फिर से वेरीफाई किया जा रहा है। अब इस केस में आपको करना क्या है इसके बारे में अभी आप लोग समझ लीजिए। तो आप लोग यहाँ पे पहले तो देखिएगा, यहाँ पे अकाउंट नंबर, आधार नंबर और मोबाइल नंबर आपको दिया गया है। तो यहाँ पे जो लास्ट का चार डिजिट है वो मिला लीजिएगा कि ये आप ही के अकाउंट नंबर का है या नहीं है। अगर आपके में आपका अकाउंट नंबर नहीं होगा तो किसी दूसरे का यहाँ पे दिखा रहा होगा, तो आप लोग दो दिन तीन दिन पे यहाँ पे हरदम अपना स्टेटस चेक करते रहिए। जब भी आपका रिजेक्ट होगा तो आप लोग फिर से अपना री अप्लाई कर दीजिएगा। इसलिए आप लोग अगर आपके केस में Aadhar seeding based account verification in process दिखा रहा है तो आप लोग बार बार अपना स्टेटस चेक करते रहिए। मान लीजिए अगर आपका रिजेक्ट हो गया तब फिर से आप री रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, और जब से अभी इन प्रोसेस दिखाया दिखाएगा तब आप लोग को कुछ नहीं करना है। इसमें आप लोग को केवल अपना स्टेटस आके चेक करते रहना है। अगर मान लीजिए रिजेक्ट हो जाता है तो फिर आप लोग री अप्लाई कीजिएगा। अब यहाँ पे आप लोग स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप लोग को एक आवश्यक सूचना देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए, सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि जिनका डीबीटी के लिए अगर मान लीजिए कि आपके बैंक में डीबीटी फैसिलिटी चालू नहीं है तो उसको ये चालू करने के लिए बोला जा रहा है। इसलिए अगर आपके केस में ऐसा लिख रहा है तो आप लोग पहले तो अपने बैंक में जाके एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपके बैंक में जो डीबीटी फैसिलिटी है वो चालू है या नहीं है। आधार जो बैंक में लिंक होता है वो दूसरा चीज़ होता है और डीबीटी फैसिलिटी दूसरा चीज़ होता है। इसलिए अगर आपके बैंक अकाउंट में आधार लिंक होगा तो भी एक बार आप लोग जाके बैंक में पता कर लीजिएगा कि वो डीबीटी फैसिलिटी आपके बैंक अकाउंट में चालू है या नहीं है। डीबीटी का आसान भाषा में अगर डीबीटी का मतलब हम लोग समझें तो डीबीटी का मतलब होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। जितने भी सरकार के द्वारा स्कॉलरशिप या फिर किसी भी योजना का पैसा आप लोग के बैंक अकाउंट में आता है तो आधार के माध्यम से ही आता है, डीबीटी के फैसिलिटी के माध्यम से ही आता है। इसलिए आप लोग एक बार बैंक में जाके ज़रूर पता कर लीजिएगा कि आप लोग के बैंक में डीबीटी फैसिलिटी चालू है या नहीं है। चालू नहीं होगा तो आप लोग का पैसा नहीं आ पाएगा। तो होप करते हैं आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो में आप लोग को कहीं भी प्रॉब्लम हो तो स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, आप लोग वहां पे डायरेक्ट मुझसे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।